हेलो एवरीवन, आंवले का मुरब्बा खाने से अगर आपको एसिडिटी होती है तो ये वीडियो, ये रेसिपी आपके लिए बहुत यूज़फुल है। इसको बनाने के लिए आंवले को धोकर पोंछ लेंगे और उसमें फोर्क की मदद से छोटे-छोटे छेद कर देंगे। अब एक बर्तन में पानी लेकर उसमें पान खाने वाला चूना डालेंगे। सारे आंवलों को इस पानी में डाल देंगे और पानी इतना भरेंगे कि सारे आंवले डूब जाएं। मुझे ये बर्तन छोटा लग रहा है तो मैं सारे आंवलों को बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर दूंगी। चार घंटे इनको ऐसे ही छोड़कर बाद में निकाल लेंगे और पानी से धोकर इनको उबलने के लिए रख देंगे। इनको इतना उबालेंगे कि जब आप हाथ से इसको इस तरह से प्रेस करें तो हल्के हल्के से इसकी सारी कलियां अलग होने लगें। अब इन कलियों को चाकू की हेल्प से या हाथ से ही दबाकर एक एक पीस अलग कर लेंगे। ये काम थोड़ा सावधानी से करना होगा कि जिससे हमारी कलियां साबुत बनी रहें और वो टूटे नहीं, उनका शेप ख़राब ना हो। चाकू से निकालने पर ये थोड़ी साफ़ रहती हैं, इनकी एजेस खुरदुरी सी या टेढ़ी मेढ़ी सी नहीं होती हैं, बिल्कुल शार्प होती हैं। और अगर इस तरह से हाथ से तोड़ के निकालते हैं तो थोड़ा सा इसमें, अ, जो इसके किनारे होते हैं वो इतने साफ़ नहीं रहते हैं, इसलिए मैं तो ये प्रेफर करती हूँ कि इनको चाकू से ही निकालें। ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में मुरब्बा बनाने से आसानी ये होती है कि किसी का पूरा खाने का मन नहीं है, खाली थोड़ा सा खाना है तो एक पीस निकाला, दो पीस निकाला और खा लिए। अगर आपको पूरे साबुत आंवले का मुरब्बा बनाना है तो सेम रेसिपी से आप उसको भी बना सकते हैं। जितना आंवला है उतनी ही मात्रा में हम इसमें चीनी डालेंगे और चीनी डालकर फिर हम इन आंवलों को तीन चार घंटे के लिए रख देंगे। तीन चार घंटे बाद देखिए आंवले हमारे कुछ इस तरीके से हो जाएंगे, चीनी पिघल जाएगी और आंवला पानी छोड़ देगा। इन आंवलों को अब हम इसी पानी में पकाएंगे तब तक जब तक ये चीनी का पानी चाशनी का रूप नहीं ले लेता। बीच-बीच में हम चाशनी की थिकनेस को चेक करते रहेंगे और हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक इस तरीके से चाशनी धीरे-धीरे से टपकने ना लगे। जब ये फ्लो में टपकेगी तब हम इसको नहीं उतारेंगे। जब ये धीरे-धीरे टपकेगी, जब इसकी टपकते हुए जो आखिरी बूंद, लास्ट वाली जो बूंदें रह जाती हैं वो धीरे-धीरे गिरेंगी, तब हम इसको उतारेंगे। ये देखिए लास्ट वाली बूंदें कितने धीरे-धीरे गिर रही हैं। इसको ऐसे भी खा सकते हैं और चटपटा बनाने के लिए इसमें काला नमक, चाट मसाला और थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे। और अगर आपको ये खट्टा कम लगे तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल लीजिएगा। अगर एसिडिटी की शिकायत हो तो इसमें नींबू मत डालिएगा। सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और कांच के जार में इसको भर के रख लेंगे और जब ज़रूरत होगी तब एक पीस छोटा सा निकालेंगे और खाएंगे, एंजॉय करेंगे। ऐसी ही और बढ़िया सी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मिलते हैं फिर नई रेसिपी के साथ। Till then bye.